इस वक्त की बड़ी खबर Bihar से आ रही है। Bihar में अनलॉक चल रहा था, Unlock-5, लेकिन इस वक्त जो खबरें आ रही है, Crisis Management Group के साथ मुख्यमंत्री की बैठक थी। मुख्यमंत्री के अगुवाई में यह बैठक बुलाई गई थी और Unlock-5 जो है आज 12 बजे रात से समाप्त हो रहा है और Unlock-6 यानी 26 तारीख से Unlock-6 में हम लोग चलेंगे। लेकिन मुख्यमंत्री ने ट्वीट कर ये जानकारियां दी है कि इस बार Unlock-6 में लोगों को क्या-क्या छूटें मिलने जा रही है। खबर हम आपको विस्तार से बताएंगे। Bihar में 7 अगस्त से 25 अगस्त तक Unlock-5 लागू किया गया था। कोरोना की केस में कमी देखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुरुवार से यानी 26 अगस्त से कई क्षेत्रों में छूटें दी है। मुख्यमंत्री ने बुधवार को ये ट्वीट कर कहा कि अब सभी विश्वविद्यालय, कॉलेज, तकनीकी शैक्षिक संस्थान और विद्यालय पहले से लेकर 12वीं कक्षा तक के साथ साथ कोचिंग संस्थान भी सामान्य रूप से खुलेंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण की स्थिति में सुधार को देखते हुए सभी दुकानें, प्रतिष्ठान, Shopping Mall, पार्क, उद्योग, धार्मिक स्थल सामान्य रूप से खुल सकेंगे। जिला प्रशासन की अनुमति से सभी प्रकार के सामाजिक एवं राजनीतिक मनोरंजन, खेल कूद, सांस्कृतिक एवं धार्मिक आयोजन अपेक्षित सावधानियों के साथ साथ आयोजित किए जा सकेंगे। राज्य के विश्वविद्यालय एवं कॉलेज विद्यालयों द्वारा परीक्षा आयोजित किए जा सकेगी। 50% क्षमता के साथ cinema hall, club, gym, shopping mall, restaurant, खाने पीने की दुकानें अंगुगत्वा के साथ खुल सकेंगे। ये तमाम चीजें जो है अब खुल सकते हैं। Unlock-6 में जो धार्मिक स्थल थे वो बंद पड़े हुए थे Unlock-5 तक, लेकिन अब Unlock-6 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने Crisis Management Group की बैठक में ये समाप्त कर जानकारी दी है। ट्वीट कर ये ट्वीट देखिए अब किस तरीके से मुख्यमंत्री ने ट्वीट कर ये पूरे विस्तार से जानकारियां दी गई है कि अब जो है जो धार्मिक स्थल थे वो अब खुल जाएंगे, लेकिन तीसरी लहर की बिहारियों को चेतावनी दे दी है, लेकिन पूरी तरीके से अपनी सुरक्षा स्वयं करें क्योंकि कोरोना अभी गया नहीं है। कोरोना के तीसरी लहर जो आने वाला है वो बहुत ही खतरनाक है, इसलिए कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए मुख्यमंत्री ने ये चेतावनी दे दी है कि लोग अपनी जैसे कोरोना की मास्क, सैनिटाइजर, तमाम, अ, सोशल डिस्टेंस का पालन करें। ये तमाम चीज़ों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ट्वीट कर चेतावनी दी है कि लोग अपनी सुरक्षा स्वयं करें और लोग सोशल डिस्टेंस का खास तौर पर पालन करें। लोग अब जो राजनीतिक कार्यक्रम थे उसमें भी अब छूटें मिल चुकी है, तो कह सकते हैं कि अब Unlock-6 में, Unlock-6 में पूरी तरीके से छूटें मिल चुकी है। जो चीज़ें पचास फीसदी थे वो रहेंगी, लेकिन सिनेमा घर में पचास फीसदी की क्षमता के साथ समय सीमा थोड़ी बढ़ाई गई है और तमाम चीज़ों का ख्याल लोगों को रखना होगा। Bihar वासियों को अपना ख्याल खुद रखना होगा। कोरोना की तीसरी लहर काफ़ी खतरनाक है, इसलिए कोरोना से बचने के लिए सोशल डिस्टेंस और मास्क का जरूर पालन करें और इस्तेमाल जरूर करें। तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें द एच डी।